हेलो गाइस, आज हम बात करेंगे जापान के मिलिट्री एयरक्राफ्ट को भारत में उतरने क्यों नहीं दिया। खबर यह है कि जापान को यूक्रेन के लिए ह्यूमैनिटेरियन एड भेजनी थी, जिसे जापान ने डिसाइड करा कि वह सिंबॉलिक जेस्चर के तौर पर वह मिलिट्री एयरक्राफ्ट में एड भेजेगा। यहाँ तक तो सब ठीक था, इसमें इंडिया का कोई भी लेना देना नहीं था। लेकिन फिर जापान की मीडिया से खबर आई, जापान जिस मिलिट्री ट्रांसपोर्ट एयरक्राफ्ट में एड ले जा रहा है उसको मुंबई में कुछ देर के लिए रुकना है। एयरक्राफ्ट को मुंबई में स्थित यूएन की एजेंसी से कुछ मटेरियल ले जाना था, लेकिन भारत ने जापान के सी टू मिलिट्री एयरक्राफ्ट को लैंड करने की सिक्योरिटी क्लियरेंस नहीं दी। यह खबर आते ही जापान समेत वेस्टर्न मीडिया में भारत के खिलाफ एक बार प्रोपेगेंडा फिर से शुरू हो गया। लेकिन अब खबर निकल कर आ रही है कि ऐसा नहीं था कि भारत ने जापान को कम्प्लीटली मना कर दिया था। इंडिया ने कहा कि अगर एड कलेक्ट करना चाहते हैं तो आप मिलिट्री एयरक्राफ्ट में नहीं, कमर्शियल एयरक्राफ्ट में एड कलेक्ट कर सकते हैं। विदेश मंत्रालय के स्पोक्स पर्सन ने कहा कि जापान ने भारत से मिलिट्री एयरक्राफ्ट लैंडिंग की परमिशन मांगी थी, जिसने भारत से तय रूल्स एंड रेगुलेशन से परमिशन दे दी थी। और हमने जापान को कन्वे करा कि जापान को कोई भी एड ले जानी हो तो वह अपनी कमर्शियल फ्लाइट का इस्तेमाल करे।